What's up people ? क्या हला सभीगे ? तो यार आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ about how you can downgrade your Redmi Note 8 Pro मतला काई अब अपने फोन को MIUI 12 से MIUI 11 पर ला सकते हो या फिर अपने फोन को Android 10 से Android 9 पर ला सकते हो अब गाईस आपको इसकी जरूरत इसलिए क्योंकि आपको अपने फोन के अंदर कोई रोम इंस्टाल करने होगा और उसके लिए गाईस मिनिममम रिक्वायरमेंट यह कि आपका फोन Android 5 पर होना चाहिए बट मेक शूर गाईस डू आट यूर ओन रिस्क अगर आपका इस फोन खराब होता या फिर कोई भी और दिक्कत आती है तो भाई उसके लिए मैं जिमेवार नहीं होंगा सब लेट्स बिगेंग तो यहां पर गाईस अपने पास ना रिड्मी नोटेट प्रो आचुका है गाई तो अभी यह चल रहा है यहां पर गाईस सबसे पहले आपको अपने फोन का बूट लोड करना पड़ेगा तो यहां पर गाईस आपको सबसे पहले मी यू आई वर्जन पर 7-8 टाइम्स टैप करना है उसके बाद गाईस आपका डेवलपर ऑप्शन्स एनेबल हो जाएगा आपको इस अपने फोन के डेवलपर ऑप्शन्स में जाना है और यहां पर आने के बाद गाईस आपको ओई एम अनलॉकिंग और यूसबी डीबगिंग दोनों यह उप्शन्स को एनेबल कर देना है उसके बाद कर आपको अपने अकाउंट के अंदर लॉग इन कर लिया है तो आप गाईस यहां पर बोल रहा है कि वाई-फाई ओफ कर लो तो मेक शूर काईस आप भी अपने फोन का वाई-फाई ओफ कर लेना और अपने फोन को मुबाइल डेटा पर डाल लेना उसके बाद कर यहां पर आपको अगेन क्लिक करना है अगाउंट डिवाइस के बटन के ऊपर और आपके सामने एक पॉप आजाएगा अडेट सक्सेस्फुली गा उसके बाद आपको अपने फोन को फास्ट बूट मोड के अंदर रीबूट कर लेना है तो आपको अपने फोन का वाल्यूम डाउन और पावर बटन होल्ड गर गर रखना तो यहां पर अपने फोन को अपने कंप्यूटर के साथ करनेक्ट कर दिया है तो यहां पर आपको सबसे पहले MI का अनलॉक टूल डाउनलोड करना पड़ेगा तो आपको गूगल पर सर्च करना MI अनलॉक टूल और आपको पहली वेबसाइट पर यह मिल जाएगा इसका आपको लिंक भी दिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे द करना है और यहां इसको यह को सबसे पहले यह जो MARY वहılar यूइस भी ऑपٍ दिध्र ग्रायवर करना थेगा अपने फोन की डीटा केवल इक लेट दूबारा अपने फोन को कनेक्ट कर देना फंपक्यम्स के सब्सक्रइग कर देगा उसके बाद गाइज आपको MI Flash Unlock की आपको Open करना है और यहाँ पर गाइज आपको Agree के बटन के पर क्लिक कर देना है और अपने MI Account के अंदर Login कर लेना है Make sure guys आप वही अकाउंट यूज करो जो आपने अपने फोन के अंदर Login करा हुआ है मैंने अपने अकाउंट के अंदर Login कर लिया है Make sure guys यह करने से पहले अपने फोन के सारे इंपोर्टेंट डिटा का बैक अप ले लेना क्योंकि आपको वेटिंग टाइम दिखा दे 168 आर्स का या फिर कितने भी टाइम गा तो आप गाइस एक वीक के बाद यह सेम प्रोसेस रिपीट कर लेना और बूट लोड़र अंलॉक हो चुका है और गाइस प्रोसेट हो चुका है और अपने अप रिबूट हो जाएगा है और जगर आपको फोन आंड्रोइद 10 पे आप आपको उपर यह अनलॉक का सिंबल बना हुआ दिख जाएगा मेक शूर आपके फोन के अंदर भी सिंबल बना हुआ है यहां पर इस फोन पुरा रिसेट हो चुका था ओन होने में बहुत ज्यादा टाइम ले रहा था तो कि मैंने उस खोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है तो यहां पर इस मेरा फोन ऑन हो चुका है भी गाइस मैं इस अपने फोन को अपने कम्प्यूटर के साथ कनेक्ट कर देना अब गाइस आपको अपने फोन के अंदर डाउंग्रेट करने के लिए आपको एक और टूल डाउनलोड करना पड़ेगा जो कि है एम आई फ्लैश प्रो मैं आपको कोई जितने भी टूल यूज कर रहो है या फिर जो भी फॉर्म वेर यूज करूंगा उन सब कर लिंक आपको डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में मिल जाएगा तो आप वहां से जाके भी इसको डाउनलोड कर सकते हो तो यहां पर गाज आपको इसको फट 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 यहां पर डाउनलोड कर लेता हूं तो यह गाज मेरे कंप्यूटर के अंदर डाउनलोड हो चुका है इसके आपको बेसिकली एक जिप फाइल मिलेगी निक्स्ट घाइस हमें चाहिए होगा फॉर्म वेर तो आपको गूगल पर सर्च करना होगा फॉर् वेबसाइट मिल जाएगी शाओमी फर्मवेर डाट कॉम आपको चले जाओ और यहां पर इसका लिंक पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा जब नीचे स्क्रोल करोगे तो आपको सारी रोम देखने को मिल जाएगी मतलब ग्लोबल रॉम इरोप की इंडोनेशिया इंडिया आप जो चाहो वो फ्लैश कर सकते आप चाहो तो अपनी कंट्री के साब से फ्लैश कर लो जिस कंट्री में आप रहे तो यहां फिर ग्लोबल रॉम फ्लैश कर लो तो गैस मैं यहां पर इंडिया वाली रॉम फ्लैश कर रहा हूं मेक शूर गैस अब जिस रॉम को करो उसके आगे भी गाई यह पी डबल जी से स्टार्ट हो अगर क्यों से स्टार्ट हो रहा है इसका मतलब वो Android 10 बेस्ट रोम है बट अगर उसका कि कुछ कर सकते हो दो को इसट इस फोलडर को ऊपेन खरना है और इसकी सेट्ट अपको रहा है ये सब करण थो आप सभी लोग जानते ही होगे भर नहीं चानते हो क्यासे कि कुछ नहीं है इस negativity नगान बस आपको आपने नहीं भी करा तो कोई दिक्कत नहीं आपको करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेंगा बिना लॉग इन करें भी यह कर सकते हो यहां पर मैं सबसे पहले आपको दिखा देता हूं कि यह मेरे पास फॉर्म वेर किया फोल्डर बन चुका है जो मैंने जिप फाल को चूज कर लेना है मतलब जो फॉर्म वाला फोल्डर था आपको उसको चूज कर लेना तो यहां पर गैज मैंने जूज कर लिया आप देख सकतो हूं यहां पर बैगानिया लिखा हूआ है और जो वर्जन है वह 11.0.4.0 है उसके बाद कि आपको फोन अगा तो आपको क्लीन ओल से यूजर डाटा और क्लीन ओल एंड लॉक तो मेक शूर अगर आपको रॉम फ्लैश करने हैं अंडर नाइन पर करने के बाद तो सिर्फ आप क्लीन ओल पर करना क्योंकि करते हो तो आपके बूट लोडर दुबारा लॉक हो जाएगा तो मैंने यहां पर गल्ती से क्लीन ओल एंड लॉक शुरू कर दिया था तो इस वज़े से यहां पर मेरे फॉन का भूट लोडर भी लॉक हो चुका है और जगर आप भूट लोडर लॉक नहीं करोगे तो हो सकता ही आपको एरर दिखाए बट कोई दिक्कर नहीं आपका फॉन साही से वर्क करेगा अपन अन भी हो चुका है तो यहां पर गईज हम उम स्क्रीन पर आचुकिया आपको यहां पर मैं आपको सेटिंग में जाकर दिखा देता हूं कि आंड्रोइड वर्जन क्या है वैसे मिउवाइवन तो फ़ई स्टार्टिंग में लिखा हूँ आ गया था बट शील एक बना को दि